हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2021 की Love Tarot Reading। तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं October 2021 की Love Tarot Reading। तो चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि October 2021 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Sagittarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स दिख रहे हैं द फूल एंड इंटेंसिटी। और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में एक इंटेंस इमोशंस, एक इंटेंस फीलिंग्स आप अपने Partner के लिए या फिर इस Relationship के लिए महसूस कर सकते हैं। एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट भी किसी चीज़ के लिए रह सकता है और साथ ही साथ एक एंग्शियस, एक रेस्टलेस एनर्जीज भी रह सकती हैं। किसी चीज़ को चेंज आप करना चाह रहे हैं या फिर कोई चेंजेस इस Relationship में या फिर आपकी पर्सनल लाइफ में आ रहे हैं, जिसको लेके अगेन मैं कहूँगी कि एक इमीडिएट एक्शन भी हो सकता है कुछ Sagittarius को लेने की ज़रूरत है। इसीलिए देखिए शायद किसी लेवल पे इम्पल्सिव आप लोग होते हुए दिख रहे हैं, किसी चीज़ के लिए जल्दबाजी करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए Sagittarius, मैंने हमेशा कहा है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और यहाँ पे एक गाइडेंस कार्ड्स की तरफ से होगा कि जिस भी चीज़ के लिए आपको एक्शन लेने हैं, इनिशिएटिव्स लेने हैं, आप ज़रूर लें, लेकिन थोड़ा सा ख्याल रखें कि इन द प्रोसेस आप इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें, आप इमेच्योर तरीके से चीज़ों को ना डील करें। क्योंकि देखिए फूल का कार्ड कहता है कि आप बिना सोचे समझे चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप बहुत ही इमेच्योरिटी के साथ अगेन मैं कहूँगी कि चीज़ों को डील कर रहे हैं। तो थोड़ी सी मेच्योरिटी लानी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो यहाँ पे eight of swords and experiencing के कार्ड्स कहते हैं कि आप बंधा हुआ महसूस कर सकते हैं।
या फिर बहुत एक कन्फ्यूजन, बहुत एक हेल्पलेसनेस आप महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आप बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं, जहाँ पे you know अगेन आप क्लियरली चीज़ों को ही नहीं देख पा रहे हैं। आपको ऐसे लगा लग सकता है कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, आपके पैर बंधे हुए हैं, आप चाह के भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे अगेन सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन द फूल का कार्ड कहता है कि आप इम्पल्सिव हुए हैं, आपने बिना सोचे समझे कुछ टाइम से या अक्टूबर स्टार्टिंग में चीज़ें करी हैं जिसकी वजह से ये सिचुएशन आई है। तो देखिए इस सिचुएशन को आप डेफिनेटली अवॉइड कर सकते हैं इस रीडिंग से गाइडेंस लेके। और देखिए नीचे एक्सपीरियंसिंग का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आपकी वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज कहीं मिड ऑफ अक्टूबर में या अक्टूबर मंथ में रह सकती हैं, जहाँ पे किसी चीज़ का अगेन एक इंतज़ार, एक वेट आप करते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये इंतज़ार, ये वेट डिफ़र कर सकता है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner की तरफ से किसी इनिशिएटिव, किसी एक्शन की वेट कर रहे हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि आप राइट टाइम की वेट कर रहे हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि you know आप अगेन किसी एक सर्कमस्टांस, किसी एक सिचुएशन के गुजरने की वेट कर रहे हैं। तो देखिए सबके लिए डिफरेंट इंतज़ार, डिफरेंट वेट हो सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आपने एफर्ट्स करे, मेहनत करी और उसी के ही आउटकम की आप वेट कर रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। और देखिए कहीं ये वेट, ये इंतज़ार भी इतना आसान नहीं है, क्योंकि एक्सपीरियंसिंग के ऊपर एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो ये कार्ड कहता है कि ये अगेन मैं कहूँगी इंतज़ार, ये वेट काफ़ी आपके लिए मुश्किल हो रही है। और देखिए जो भी हो, कहीं एंड ऑफ अक्टूबर में आप किसी चीज़ को एंड करके एक नई बिगनिंग या तो करना चाह रहे हैं या फिर आप कर रहे हैं या हो रही है। तो देखिए हमने स्टार्टिंग में इंटेंसिटी के कार्ड में देखा था कि कुछ चेंजेस या आ रहे हैं या फिर आप लाना चाह रहे हैं। और देखिए एंड ऑफ अक्टूबर के लिए यहाँ पे टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद वो चेंजेस आ जाएंगे या फिर वो चेंजेस आप लेकर आएंगे। और देखिए अगेन जो भी हो, ये चेंजेस या फिर ये एंडिंग, ये बिगनिंग इतनी कंफर्टेबल नहीं होगी। किसी लेवल पे आप परेशान हो सकते हैं, किसी लेवल पे कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे Sagittarius मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी चीज़ें हमें सर्व नहीं कर रही हैं उनको लेट गो करके, उनको एंड करके एक नई बिगनिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
फिर चाहे वो जितना भी डिफ़िकल्ट हो, क्योंकि अगर हम उसी सिचुएशन में कंटिन्यू करते रहते हैं तो फिर कहीं हम परेशान ही रहते हैं, कहीं एक हैप्पी एनर्जीज़ हम नहीं ला पाते हैं। तो अगेन देखिए, अगर कुछ इशू है तो वो वन टाइम होता है, उसकी वजह से आगे जाके चीज़ें बेटर हो जाती हैं। तो कहीं अगेन जिस चीज़ को भी एंड करने की ज़रूरत है आप ज़रूर करें। और देखिए यहाँ पे इनर वॉइस का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके की एक विजडम भी इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड आती हुई दिख रही है। आप थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं और जो भी आपकी गट फीलिंग कह रही है, अंतर मन की आवाज़ कह रही है, उसको आप सुन रहे हैं या सुनना चाह रहे हैं। और देखिए जो Sagittarius ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए बहुत क्लियर मैसेज है कि आप अपनी इनर वॉइस को, गट फीलिंग को या फिर अपने अंतर मन की आवाज़ को बिल्कुल भी ना इग्नोर करें। तो नटशेल में अगर मैं देखूँ Sagittarius, तो कहीं अक्टूबर स्टार्टिंग में एक बहुत ही एक्टिव एनर्जीज दिख रही हैं और अक्टूबर स्टार्टिंग के बाद एक पैसिव एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे आप इतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे, इतने एक्शन नहीं ले रहे हैं, किसी लेवल पे एक कंफ्यूजन है और अगेन देखिए किसी चीज़ को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं या हो रही है। और अब देखते हैं Sagittarius की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड दिख रहा है two of cups. Two of cups का कार्ड टैरो में बहुत ही एक लविंग, बहुत ही एक केयरिंग एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके Partner के मन में भी आपके लिए दिख रहा है, जहाँ पे बहुत एक प्यार मोहब्बत वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ इश्यूज, कुछ मसले अगर पीछे हुए थे तो उनको रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, रिजॉल्व कर रहे हैं। आपके साथ एक टुगेदरनेस, एक कंपेनियनशिप चाहते हुए दिख रहे हैं, आपका साथ चाहते हुए दिख रहे हैं, आपके साथ डेट पे जाना चाह सकते हैं, आपसे और ज़्यादा बातें करना चाह सकते हैं, और ज़्यादा इंटरेक्शंस करना चाह सकते हैं। आपका कोऑपरेशन, आपका सपोर्ट या तो चाह रहे हैं या फिर आपको अगर किसी भी कोऑपरेशन, किसी सपोर्ट की ज़रूरत है तो वो भी देते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए अगेन मैं कहूँगी बहुत एक लव केयर आपके Partner की तरफ से दिख रही है और इसी से ही रिलेटेड यहाँ पे creator and two of wands के कार्ड्स कहते हैं कि वो इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, वो एक्शन ले रहे हैं, वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड जो भी नेक्स्ट स्टेप्स हैं वो उनको प्लान कर रहे हैं और अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस उनकी तरफ से आपके लिए या फिर इस Relationship के लिए।
या खुद के लिए ही आता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी कि बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। इस Relationship को नए तरीके से क्रिएट करना चाह रहे हैं। एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट भी उनकी तरफ से दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे हो सकता है कि कोई डिसीजन भी उनको लेना है जो कि मिड अक्टूबर में मुझे दिख रहा है कि बहुत ही कॉन्फिडेंटली वो ले रहे हैं, लेकिन देखिए कहीं एंड ऑफ अक्टूबर के लिए यहाँ पे seven of cups and schizophrenia के कार्ड्स कहते हैं कि इसी डिसीजन को लेके किसी लेवल पे डिस्ट्रैक्टेड होते हुए दिख रहे हैं। उनका ध्यान, उनका फोकस कहीं बहुत जगह जाता हुआ दिख रहा है। देखिए मिड ऑफ अक्टूबर तक आपके ऊपर फोकस है, आपके ऊपर ध्यान है और आपको प्रायोरिटाइज भी कर रहे हैं, इम्पोर्टेंस भी दे रहे हैं, जो भी करने की ज़रूरत है कर भी रहे हैं। लेकिन फिर से मैं कहूँगी एंड ऑफ अक्टूबर में कहीं किसी चीज़ को लेके टू माइंड्स में रह सकते हैं, कहीं एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज दिख रही हैं, किसी लेवल पे कंफ्यूज हो रहे हैं, डिसीजन लेना चाहते हैं और उसी से ही रिलेटेड बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, लेकिन कॉन्क्रीट स्टेप्स डिसीजन लेने के लिए लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। अगेन देखिए टू माइंड्स में हैं, एक मन उनका किसी चीज़ के लिए हाँ कहता है तो दूसरा ना कहता है, और शायद इसीलिए एक स्टक एनर्जीज में भी आपके Partner अक्टूबर एंड में महसूस कर सकते हैं। और अब देखते हैं Sagittarius की अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं ten of pentacles reverse and postponement. और पोस्टपोनमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि या तो कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं, पोस्टपोन हो रही हैं, या फिर कुछ चीज़ों को आप या आपके Partner डिले करना चाह रहे हैं, पोस्टपोन करना चाह रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो अगेन सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, डिफरेंट सिचुएशंस या डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जो डिले हो रही हैं, जो पोस्टपोन हो रही हैं। लेकिन यहाँ पे पोस्टपोनमेंट के ऊपर टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है, तो कुछ Sagittarius या फिर उनके Partner की फैमिली या क्लोज वंस, लव्ड वंस की तरफ से एक इंटरफेरेंस रह सकता है, एक इन्वॉल्वमेंट रह सकता है जिसकी वजह से कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं। और कुछ Sagittarius या उनके Partner के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन आप करना चाह रहे हैं, गेट टुगेदर रीयूनियन आप करना चाह रहे हैं, या फिर इन जनरल में ही हो रहा है और उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं। या फिर हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कमिटमेंट चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, you know साथ में एक फ्यूचर चाह रहे हैं, एक फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे मिड ऑफ अक्टूबर के लिए page of cups and fighting के कार्ड्स कहते हैं कि ये मसलों को आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रिजॉल्व करना चाह रहे हैं और कहीं एक इनिशिएटिव एक्शन भी इस डायरेक्शन में ले रहे हैं और कहीं मैसेजेस के थ्रू ज़्यादा बात होती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए साथ ही साथ एक आर्ग्यूमेंटेटिव या कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज भी दिख रही हैं। देखिए page of cups love care की बात करता है और फाइटिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज की बात करता है। तो देखिए दोनों को कंबाइन करके मैं यही कहूँगी कि एक कोशिश रह रही है चीज़ों को रिजॉल्व करने के लिए, चीज़ों को बेटर करने के लिए, लेकिन डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है या फिर सर्कमस्टांसेस सिचुएशन की वजह से कहीं you know एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज भी रह रही हैं, कहीं एक आर्ग्यूमेंटेटिव एनर्जीज भी रह रही हैं। और देखिए कहीं एंड ऑफ अक्टूबर के लिए यहाँ पे five of pentacles reverse and guilt के कार्ड्स कह सकते कहते हैं कि एक परेशानी, एक उलझन इस Relationship में रह सकती है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा मेंटली किसी चीज़ को लेके परेशान होते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा या तो सोच रहे हैं किसी चीज़ के बारे में, या फिर देखिए ये कार्ड गिल्ट की बात करता है। तो लिटरली कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेके एक गिल्ट भी है जिसकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं। तो देखिए Sagittarius मैं आपको यही कहूँगी कि सबसे जो नेगेटिव इमोशन होता है ना वो गिल्ट होता है। गिल्ट में हम क्या करते हैं ना, जो हमसे गलती हो गई उसके लिए अपने आप को पनिश करते हैं। तो यहाँ पे हो सकता है कि आपके Partner से कोई मिस्टेक हुई या आपसे हुई, उसके बारे में सोचते जा रहे हैं और उसी को लेके परेशान हो रहे हैं। तो देखिए Sagittarius, जो बीत गया ना, हम जितनी मर्ज़ी कोशिश करें वो वापस नहीं आएगा। और पास्ट का सिर्फ एक ही काम होता है हमारी लाइफ में, लेसन देना और हमारा उस लेसन से सीख लेना। तो देखिए जो भी चीज़ें ख़राब हुई या कुछ भी इश्यूज़ हुए उनसे आप सीख लें, आगे बढ़ें और ये नेगेटिव एनर्जीज़ में से अपने आप को बाहर निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ऐसे आपने नहीं करा तो इस Relationship में इश्यूज़ हो सकते हैं, कहीं चीज़ें ब्लॉक हो सकती हैं, एनर्जीज़ ब्लॉक हो सकती हैं, या तो आप या आपके Partner सोशल मीडिया पे एक दूसरे को ब्लॉक कर सकते हैं, या फिर एक अकेलापन रह सकता है जहाँ पे you know आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इतना अटेंशन, इतना फोकस एक दूसरे के ऊपर या इस Relationship के ऊपर नहीं कर रहे हैं, अगेन जिसकी वजह से कुछ मसले, कुछ इश्यूज़ हैं।
तो देखिए Sagittarius, इस रीडिंग के बिहाफ पे अगर आपको कार्ड्स की तरफ से कोई गाइडेंस देनी है तो मैं यही कहूँगी कि आपके लिए थोड़ा सा आप मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें। अगर ऐसा आप करते हैं या इस चीज़ का ख्याल रखते हैं तो किसी लेवल पे चीज़ों को बेटर कर पाएंगे। और आपके Partner हो सकता है कि चीज़ों को लेके डिस्ट्रैक्टेड हैं, कहीं किसी चीज़ को लेके टू माइंड्स में हैं, डिसीजन लेना चाहते हैं लेकिन डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। और अगर आपके Partner इन एनर्जीज़ को बेटर कर पाएंगे या डिसीजन ले पाएंगे तो देखिए इस Relationship की एनर्जीज़ बेटर हो सकती हैं या अक्टूबर मंथ आप लोगों का बेटर जा सकता है। और यहाँ पे देखिए जो भी चीज़ें डिले हो रही हैं या जिसकी भी इन्वॉल्वमेंट है उसको भी पॉजिटिवली डील करें। और कहीं गिल्ट का कार्ड कहता है कि सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जिस भी चीज़ को लेकर गिल्ट हो रहा है या फिर आप लोग बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं उसको भी ज़रूर रिलीज़ करें। और देखिए ऐसा आप करते हैं तो अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को किसी लेवल पे बेटर कर पाएंगे। और देखिए ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगी कि ये मंथली रीडिंग है, ये पूरी लाइफ की आपकी रीडिंग नहीं है। और जो भी मसले हैं, नया मंथ आएगा तो नई चीज़ें आएंगी और ये इश्यूज़ भी कहीं सॉल्व होंगे। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए अक्टूबर 2021 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।